हेलो मेरे प्रिय छात्र, गुड इवनिंग आप सभी को, क्या हाल चाल और कैसे हैं? जितने भी लोग biharssc की तैयारी कर रहे हैं बिल्कुल सही जगह पे पहुंचे हैं मैथ्स और रीजनिंग की क्लास करने के लिए। आज के इस क्लास में मैं आपको सिखाऊंगा प्रतिशत यानी कि परसेंटेज, बिल्कुल बेसिक से एकदम आसान है, सारा कंसेप्ट सिखाएंगे जितने भी आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। और यह एक मैराथन क्लास है तो क्लास लंबा होगा, देखकर घबराएंगे बिल्कुल नहीं। उसके बाद जो लोग चाहते हैं कि हम आपसे, जैसे आपका कथन हुआ कि सर हम आपसे मैथ्स भी पढ़ना चाहते हैं स्पेशल पेड कोर्स में और रीजनिंग भी पढ़ना चाहते हैं और मैथ रीजनिंग दोनों पढ़ना चाहते हैं, और काफी रिक्वेस्ट, बैच तो लॉन्च किए थे, बीच में एप्लीकेशन पे कुछ गड़बड़ी आ गया था जिसके कारण से बैच परचेज नहीं हो रहा था, और तब पर भी सभी लोगों का क्वेरी यही था अक्सर स्टूडेंट का कि सर फी को कुछ कम कर दीजिए, कुछ कम कर दीजिए, क्योंकि इससे कम फी में मैंने पिछला बार पढ़ाया है। तो मैंने सोचा कि अब इतना लोग का रिक्वेस्ट है तो कुछ कम कर देते हैं और बैच को लेट से स्टार्ट करते हैं ताकि किसी को दिक्कत ना हो। तो आप सभी के बातों को ध्यान में रखते हुए अगर आप मैथ और रीजनिंग दोनों का बैच ज्वाइन करते हैं तो अब 550 नहीं देना पड़ेगा, ये रिक्वेस्ट ऑफर है। 399 में ज्वाइन कीजिए और डाउनलोड करना है आपको आर के पी ऐप, जिसमें आपको मैथ और रीजनिंग का दोनों का क्लास मिलेगा। मात्र 5 दिन आपके पास है, यहाँ से क्लास स्टार्ट होगा 5 नवंबर से, धड़ाम धड़ाम क्लास चलेगा बहुत बढ़िया तरीका से और बहुत जल्दी सिलेबस को कवर करके, ज्यादा कुछ सिलेबस है नहीं, कवर करके आपको हम रिवीजन भी करवा देंगे, ठीक ना, और प्रैक्टिस भी। लेकिन जो लोग का मन होगा <clears throat> कि नहीं सर जी हमसे, हमको ना आपसे सिर्फ मैथ पढ़ना है, तो मैथ वालों के लिए भी सोल्यूशन है। अगर आप हमसे सिर्फ और सिर्फ मैथ पढ़ना चाहते हैं तो आपको उतना पैसा देने का जरूरत नहीं है, आप मात्र 249 रुपीज दीजिए और एप्लीकेशन वही डाउनलोड करना पड़ेगा। और क्लास मैथ का क्लास चलेगा सुबह 7:30 बजे से, ठीक ना, ये भी 5 नवंबर से ही चलेगा। कितने लोग का कथन था सर कुछ कम कीजिए, तो काफी कम कर दिया, अलग अलग भी कर दिए हैं। और कुछ, कुछ लोगों का कहना हुआ कि नहीं सर यहाँ हम रीजनिंग का भी क्लास करना चाहते हैं सिर्फ, तो जो सिर्फ रीजनिंग का क्लास करना चाहते हैं उनको देना पड़ेगा मात्र 209 रुपया। आर के पी ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। किसी भी प्रकार की समस्या है तो इस पर आप व्हाट्सअप मैसेज कर लीजिएगा, ठीक ना। ये क्लास चलेगा शाम के 5 बजे से। कितना देर क्लास चलेगा? तो क्लास 1 से 1.5 घंटा के बीच में चलेगा, ठीक ना। और जो पीडीएफ होगा सब आपको एप्लीकेशन पे भी मिलेगा और व्हाट्सएप ग्रुप में भी मिलेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं परसेंटेज का। परसेंटेज का प्रश्न करने से पहले कुछ बेसिक बातें जान लेना जरूरी है। तो बेसिक बातें जान लेंगे यही प्रश्न के साथ में। प्रश्न आपको दिखाई दे रहा है तो कुछ बेसिक बातें हम आपको बताए थे, फिर बताएंगे कि प्रश्न को बनाना कैसे है। सो तो घबराइए बिल्कुल नहीं, एकदम बेसिक लेवल से चलेंगे, आराम से चलेंगे, समझ में सबको आएगा, ठीक ना। लिखा गया है, अच्छा लिखा गया है तो छोड़िए, पहले बेसिक समझिए। आपको 2 से 3 बातें समझना इसमें ज्यादा जरूरी है।
परसेंटेज तो हिंदी में लिखना आप जानवे करते हैं, इंग्लिश में भी लिखना जानते हैं, साथ में ही साइन में भी लिखना जानते हैं, यानी कि चिन्ह के रूप में। तो परसेंटेज का जो चिन्ह होता है डियर, ये होता है ऐसे, और इसका वैल्यू याद रखेंगे, ये जो परसेंटेज है इसका वैल्यू होता है एक बटा सौ। ये आपका मुख्य बात है, ठीक ना। पहला मुख्य बात है, ये जो प्रतिशत होता है एक बटा सौ होता है, इसका वैल्यू क्यों आएगा, कैसे आएगा, ये सब ही आपको हम पेड कोर्स में बता चुके हैं, ठीक ना, और बताएंगे भी। यहाँ पे समय कम है, कम समय में अधिक कंटेंट आपको देना है और बढ़िया कंटेंट देना है, तो काम की बात ही करते हैं। तो प्रतिशत का मतलब एक बटा सौ होता है, याद रखेंगे। और दूसरा काम की बात कि जब कोई चीज प्रतिशत में लिखा गया हो, जैसे पच्चीस प्रतिशत लिखा गया हो, तो इसको बदलना है भिन्न में, तो करने का तरीका होना चाहिए कि आपको पच्चीस लिखना है और ये प्रतिशत के बदला एक बटा सौ मतलब गुने एक बटा सौ। और कोई लोग ये भी कर सकते हैं कि पच्चीस और गुना एक बटा सौ नहीं करके बाटा एक सौ कर सकते हैं, तो दोनों बात सेम ही जाएगा। और तब इसको क्या कीजिएगा, काट दीजिएगा, पच्चीस चौका सौ, तो बोलिएगा कि सर आंसर एक बटा चार, आंसर एक बटा चार। ये दूसरा बात। और तीसरा बात आपको याद रखना है, मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट, कि जब आपको वन बाई फोर दिया गया हो और इसको कन्वर्ट करना हो प्रतिशत में, वन बाई फोर हो, वन बाई टू हो, वन बाई थ्री हो, टू बाई थ्री हो, या दुनिया का कोई भी भिन्न हो, जिसको प्रतिशत में कन्वर्ट करना है, तो प्रतिशत में कन्वर्ट करने के लिए आपको गुणा करना पड़ेगा सौ से या सौ परसेंट से, दोनों बात एक ही पड़ता है। अब इसको गुणा कीजिएगा, या चार के पहाड़ा में पच्चीस काटिएगा, यानी कि इसका मतलब पच्चीस परसेंट हुआ। तो अभी आपने देखा कि पच्चीस परसेंट को भिन्न में बदले तो एक बटा चार आया, और यही एक बटा चार को प्रतिशत में बदले तो पच्चीस प्रतिशत आया। ये तीन बात आप याद रखिए, बाकी सब क्वेश्चन आपको बताएंगे और समझ में भी आएगा और आप कर भी लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। पहला प्रश्न में लिखा गया है कि जीरो पॉइंट जीरो सेवन बराबर व्हाट परसेंट, जीरो पॉइंट जीरो सेवन बराबर व्हाट परसेंट. अब इसका बताना है कि ये कितना प्रतिशत है, तो प्रतिशत है इसका मतलब हमको क्या करना पड़ेगा, प्रतिशत में चेंज करना पड़ेगा। अभी हम आपको सिखाए थे कि किसी भी फ्रैक्शन को, किसी भी भिन्न को प्रतिशत में आप चेंज कर सकते हैं। तो इसका भिन्न कितना होगा, तो दशमलव हटाइएगा, ये जीरो पॉइंट सात लिखा हुआ है, जीरो सात, दशमलव हटाइएगा तो सात बटा सौ। अब ये आ गया भिन्न में, अब भिन्न से हमको जाना है किसमें, प्रतिशत में। तो प्रतिशत में जाने के लिए सौ से मल्टीप्लाई या सौ परसेंट से, ये सौ से सौ काटिएगा, इसका मतलब कितना हुआ सात परसेंट। तो सही जवाब हो गया ऑप्शन बी। तीन कंसेप्ट याद रखिए, सब बन जाएगा, ठीक ना। विशेष जानकारी के लिए आप क्लास में आ जाइए। नेक्स्ट, क्योंकि यहाँ पे समय कम है, एक ही दिन में आपको सब कराना है हमें।
नेक्स्ट क्लास है, सॉरी नेक्स्ट क्लास बोलते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है सेवन अनुपात फाइव, सात अनुपात पांच बराबर व्हाट परसेंट। तो इसको देख करके आपको घबराना नहीं है। करना क्या होता है, ये सात अनुपात पांच है तो आपको हम बताए थे कि जब कोई अनुपात में दिया गया होता है तो उसको हम बाटा में लिख सकते हैं, कहीं से कोई शक बोलेगा कि नहीं सर जी कोई शक नहीं। जब कोई शक नहीं है तो प्रतिशत में बदलिए, सौ से गुना कीजिए, सौ परसेंट भी लिख सकते हैं। मल्टीप्लाई कीजिएगा सात सौ ऊपर आएगा, या मल्टीप्लाई का इससे काट दीजिए बीस मरतबे, काटिएगा और गुना कीजिएगा तो एक सौ चालीस परसेंट आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ आते हैं और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। प्रश्न में लिखा गया है कि भिन्न दो बटे पांच को प्रतिशत के रूप में व्यक्त करें। वही बात है, दो बटा पांच को प्रतिशत में व्यक्त करना है, इसका मतलब सौ से गुना करना पड़ेगा, पांच से काटिएगा बीस मरतब यानी कि चालीस परसेंट हो जाएगा, हो जाएगा ना। कंसेप्ट काम में आ रहा है। तो ये जो लेवल वन है ये बेसिक टू मॉडरेट है, मतलब थोड़ा सा बेसिक सो हाई है। उसके बाद लेवल टू में चलेंगे जो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये नहीं सीखेंगे तो फिर आगे का समझ में आपको नहीं आएगा। अस्सी का कितने प्रतिशत सोलह है, ये एकदम काम की चीज है। अस्सी का कितना प्रतिशत सोलह है, दो तरीका इसमें आपको बनाने का बताता हूं। पहला तरीका तो एक्स मान के, विदाउट एक्स मान के बाद में अस्सी का कितना प्रतिशत सोलह है, तो आप सोचिए कि अस्सी का एक्स प्रतिशत सोलह है, अस्सी का एक प्रतिशत सोलह है, कुछ भी मान सकते हैं। तो हम बेसिक से अगर बात करें, बेसिक से अस्सी का कितने प्रतिशत सोलह है, इसका मतलब हुआ कि अस्सी का एक्स प्रतिशत सोलह है, मतलब ये बराबर सोलह का रूप ले लेगा। अस्सी का मतलब गुना एक्स परसेंट, तो परसेंट हटाएंगे तो बटा में सौ लगाएंगे, अभी समझाए हैं, बराबर हो गया सोलह, बटा में कुछ नहीं तो एक लिख दीजिए। और एक बात ध्यान में रखिए, जब बीच में बराबर का चिन्ह हो, इधर भी कुछ गुना में है या इधर भी कुछ गुना में हो या सिंगल हो, तो ऊपर से ऊपर काट सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता है। नीचे से नीचे ये काट सकते हैं, ऊपर से नीचे एक साइड में रहेगा, ऊपर नीचे दो साइड में रहेगा तो ऊपर से ऊपर नीचे से नीचे। अब यहां से क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिएगा तो एक्स का मान क्या बचेगा डियर, बीस। तो सही जवाब हो गया बीस परसेंट। ये था आपका बेसिक मेथड। अब कहिए कि सर जी ट्रिक से बताइए, तो ट्रिक से बताने के लिए अस्सी का जिसमें का बोले और इंग्लिश में जहां पे ऑफ लगा हुआ हो उसको नीचे रखना है, तो उसको रखिए नीचे, यानी कि अस्सी को नीचे, जो बच गया उसको ऊपर लिखिए, और भिन्न से प्रतिशत में जाना है तो सौ लगाना है गुना में, सोलह पचासी और पांच से काट देंगे बीस, तो आंसर फिर भी बीस परसेंट का ही आएगा। समझ में आया बात। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है सात का कितने प्रतिशत अट्ठाईस है।
सात का कितना परसेंट, ट्रिक से बनाइए, सात का तो का मतलब नीचे, वो बड़ा छोटा सा मतलब नहीं, जिसमें का लग जाएगा उसको नीचे, तो सात वाला को नीचे। कितना प्रतिशत अट्ठाईस है तो अट्ठाईस को ऊपर गुना सौ, बोलिए कितना आएगा, चार सौ परसेंट आएगा कि नहीं आएगा। काटिएगा चार मरतबे, चार गुने सौ, चार सौ परसेंट हो जाएगा। और नेक्स्ट सवाल, अगला सवाल ये रहा आपके सामने, तीन किलोग्राम का कितने प्रतिशत पचहत्तर ग्राम है? तीन किलोग्राम का कितने प्रतिशत पचहत्तर सौ ग्राम है? तो आप तुरंत फार्मूला लगाइए कि सर तीन किलोग्राम का बोला है तो नीचे का वाला यानी तीन, ऊपर पचहत्तर लिख देते हैं, गुना सौ कर देंगे बन जाएगा। लेकिन गलती पूछिए क्यों, ऊपर और नीचा लिखिएगा तो दोनों का यूनिट समान होना चाहिए। नीचे किलो में तो ऊपर भी किलो में, नीचे ग्राम तो ऊपर भी ग्राम, ऊपर ग्राम तो नीचे भी ग्राम, मतलब ऊपर नीचे वाला के यूनिट सेम होना चाहिए। ध्यान दीजिएगा तो ये केजी है और ये ग्राम है, तो गलत हो जाएगा। या तो हम सबको ग्राम में कन्वर्ट कर ले या सबको केजी में कन्वर्ट कर ले। तो हम ऐसा करते हैं कि सबको ग्राम में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो ग्राम में कन्वर्ट कीजिएगा तो ऊपर वाला पचहत्तर ग्राम और सब तीन किलो बराबर कितना ग्राम, एक किलो एक हजार ग्राम, तो तीन किलो में तीन हजार ग्राम और गुणा कर देंगे सौ। अब ये ग्राम से ग्राम गया, डबल जीरो से ये गया, और पाँच के पहाड़ा तो आपको आता होगा, पाँच छत्तीस और पाँच के पहाड़ा में पंद्रह, तीन के ही पहाड़ा आता है, तीन दूना छः, तीन पचे पंद्रह, पाँच बटा दो, पाँच बटा दो में डिवाइड कीजिएगा तो कितना आएगा, अढ़ाई आएगा कि नहीं आएगा, यानी कि ऑप्शन डी हो गया। उम्मीद है समझ रहे होंगे, कोई दिक्कत तो नहीं होगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। प्रश्न में लिखा गया है कि नब्बे सेकेंड एक घंटा चालीस मिनट का कितना परसेंट है। यहाँ पे बोला है नब्बे सेकेंड एक घंटा चालीस मिनट, तो नीचे तो आप रखिएगा का वाला को, एक घंटा चालीस मिनट को बदलना पड़ेगा किस चीज में, सेकेंड में। अब सभी को पता है कि एक घंटा बराबर होता है कितना सेकेंड, छत्तीस सौ सेकेंड, और चालीस मिनट बराबर कितना हो जाएगा, तो एक मिनट बराबर साठ, तो चालीस मिनट बराबर छह सौ, ये जोड़िएगा तो ये छह हजार सेकेंड आ जाएगा। तो का वाला को नीचे रखना है, यानी कि छह हजार सेकेंड को नीचे रखिएगा और नब्बे सेकेंड को ऊपर रखिएगा और गुणा कर दीजिएगा सौ से, यही प्रतिशत में कन्वर्ट हो जाएगा। डबल जीरो से इसको उड़ाइए, इसको से इसको उड़ाइए, नौ बटा छः, तीन के पारा आपको आता है, तीन तिहाई नौ, तीन दूना छः, डिवाइड कीजिएगा थ्री बाई टू में तो मुजबानी बता सकते हैं डेढ़ परसेंट का सही आंसर हो जाएगा, बन जाएगा कि नहीं। ये से बेसिक बात है, क्लियर है या नहीं क्लियर है।
अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। प्रश्न में क्या दिया गया है? तो प्रश्न में दिया गया है 180 किलोग्राम का तीन पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट कितना होगा? तो करना कुछ नहीं है, 180 किलोग्राम लिखिए, का लिखा जाएगा तो गुना लिखना है, और तीन पूर्णांक एक बटा तीन का मतलब तीन तिहाई नौ एक दस बटा तीन प्रतिशत। अभी प्रतिशत को मत हटाइए, अभी हटाए नहीं, अभी सिर्फ पूर्णांक को तोड़े हैं। अब जब प्रतिशत को हटाएंगे तो आप सभी को पता है कि प्रतिशत के बदला में हम गुना एक बटा सौ भी लिख सकते हैं। अब इसी को कटिंग कुटिंग करने चलेंगे तो डबल जीरो से इसको उड़ा लेंगे ना, तीन के पारा में छह उड़ा लेंगे तो कटने के बाद छह आ जाएगा, जो कि कहीं भी आपके ऑप्शन में नहीं दिख रहा है। इसका सही जवाब हो गया नॉन ऑफ these. यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। प्रश्न में क्या लिखा गया है, यदि 420 का एक्स प्रतिशत बराबर 21 का 400 परसेंट हो तो एक्स का मान बताइए। अब 420 का एक्स परसेंट बताना है तो 420 गुने एक्स परसेंट लिखिए। आप मन ही मन सोचिएगा कि सर प्रतिशत को अभी हटा लीजिए ना, अच्छा रहेगा। मैं कहूंगा कि प्रतिशत को मत हटाइए, अभी हम बताएंगे क्यों नहीं हटाना है। तो 21 का 400 परसेंट ये लिख लिए। दोनों तरफ जब बीच में बराबर का चिन्ह हो, इधर ही मल्टीप्लाई में और इधर ही मल्टीप्लाई में, तो दोनों तरफ क्या करते हैं, सेम चीज को देखिए और कटिंग कुटिंग करना स्टार्ट कर दीजिए। परसेंटेज से परसेंटेज गया, ये जीरो से जीरो गया। इक्कीस के पार आपको आता है कि नहीं, इक्कीस से कम इक्कीस, इक्कीस गुना बयालीस, दो के भी पार आता होगा, दो एक कम दो और दो के पार आए बीस, इधर सिर्फ एक्स बचा और एक्स बराबर बीस आ गया। तो बिना कुछ ज्यादा किए हुए आंसर आपका सामने है, बन जाएगा ना। नेक्स्ट सवाल, अगला सवाल ये रहा आपके सामने। प्रश्न में लिखा गया है कि 80 का 12 प्रतिशत प्लस 450 का व्हाट परसेंट बराबर 227 का 30 परसेंट, यानी कि यहाँ पे आपको व्हाट का मान बताना है। व्हाट के जगह पे आप व्हाट नहीं मान के एक्स मानिए, ज्यादा बेटर रहेगा लिखने के लिए। 80 का 12 परसेंट तो 80 80 गुने 12 परसेंट तो बारह बटा सौ लिखिए, यहाँ पे बीच में प्लस का साइन दिया गया है, प्लस 450 का व्हाट परसेंट है तो आप एक्स परसेंट लिखिए, और बराबर 227 का 30 परसेंट है तो तीस बटा सौ लिखिए। अब यहां से हल करना स्टार्ट जब आप करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, ये जीरो से जीरो कट जाएगा ना, दो के पारा में दो छक बारह, दो के पारा में पांच, छह अट्ठे अड़तालीस बटे यह पांच हो गया। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं।
जब इसको काटिएगा तो ये डबल जीरो से डबल जीरो कटेगा, पांच गुना दस कटेगा, पाँच नवा पैंतालीस कटेगा, नौ एक्स बटा में दो हो गया। यहाँ तक भी तो कोई दिक्कत नहीं। इसको काटिएगा तो जीरो से जीरो कटेगा और अब तो कटेगा नहीं। दो सौ सत्ताईस को तीन से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो छह सौ इक्यासी बटा में दस आ जाएगा। अब बोलेगा कि सर यहाँ से एलसीएम लेना पड़ेगा क्या? हम बोलेंगे बिल्कुल लेना ही पड़ेगा। अड़तालीस पाँच दो का एलसीएम ले लीजिए दस, क्रॉस मल्टीप्लाई करने आता है आपको, अड़तालीस दूना छियानवे, आप प्लस में नौ पचे पैंतालीस एक्स बराबर छह सौ इक्यासी बटा में दस। अब ये दस से क्या करेंगे, नीचे से नीचे आप उड़ा दीजिए, अच्छा रहेगा। ये छियानवे को आप उधर ले जाइए घटाने के लिए, तो यहां से आपको बचेगा पैंतालीस एक्स बराबर छह सौ इक्यासी में से छियानवे घटाइएगा तो कहीं घटा के डायरेक्ट वहां पे आंसर लिखे। छह सौ इक्यासी में से क्या घटाना है, छियानवे। ग्यारह में छह गया पाँच, छह बच गया सात, सात में से नौ नहीं घटेगा, सत्रह में से नौ गया आठ, यही बच गया पाँच, फाइव एट फाइव। अब फाइव एट फाइव जो आया, क्या यह एक्स के पारा पैंतालीस के पारा में कटेगा? तो कटेगा कि नहीं कटेगा वो तो बाद की बात है, पहले बटा में लिख लेते हैं। पाँच के पारा तो आपको आता ही होगा, पाँच के पारा में नौ मरतबे काटेगा, पाँच के पारा में पाँच कम पाँच, पाँच कम पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, और ये नौ के पारा में तेरह बार में कटेगा। यानी कि सही आंसर बोले तो ऑप्शन सी हो गया। यहां तक तो समझने में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अगले प्रश्न की तरफ आते हैं और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। प्रश्न में क्या लिखा गया है, तो डियर प्रश्न में लिखा गया है यदि किसी संख्या का अस्सी प्रतिशत बावन है तो वह संख्या ज्ञात कीजिए। किसी संख्या का, सोचिए, किसी संख्या का अस्सी परसेंट का मतलब हुआ कि अगर हम वह संख्या एक्स मान ले और इसका अस्सी परसेंट की बात करें तो अस्सी बटा सौ लिखेंगे, और यह बावन है मतलब बराबर है बावन के। बटा में क्वेश्चन तो एक दे दीजिए, आसान रहेगा। काटने कूटने में आप माहिर हैं, यहाँ से यहाँ उड़ा सकते हैं, और चार के पारा में चार दूना आठ, चार के पारा में तेरह, क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिएगा तो एक्स बराबर एक सौ तीस आ जाएगा। तो करेक्ट आंसर आप एक बार में मार, सॉरी सॉरी ये टू एक्स हो जाएगा और एक्स बराबर ये एक सौ तीस, और बटा में ये दो आ जाएगा, काट लीजिएगा ना। ये सब आपको समझ में आता है कि नहीं आता है सो बताइए, नहीं आता है कमेंट कीजिएगा, तब तो हम आगे से चलेंगे एकदम होशियारी से कि आपको और बेहतर तरीका से हमको समझाना है। इतना तक आपको समझ में नहीं आया, इतना बेहतर से समझाने के बाद भी अगर दिक्कत है तो हम आपको और बेहतर तरीका से समझाने के लिए तैयार हैं। बहुत सारा मेथड है समझाने का। तो बढ़ते हैं डियर अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। प्रश्न में क्या लिखा गया है, किसी संख्या के तीस परसेंट का तीन बटा पांच यदि अठारह हो तो संख्या ज्ञात कीजिए। सो इजी प्रश्न है, किसी संख्या बोले तो एक्स मानिए, किसी संख्या का तीस परसेंट तो तीस बटा सौ, अब फिर का लिखा है तो तीन बटा पांच, अठारह है मतलब बराबर अठारह।
अब काटिंग कोटिंग स्टार्ट कीजिए, जीरो से जीरो उड़ा दीजिएगा ना, और तीन के पहाड़ा में तीन छह अठारह काट दीजिएगा और तीन के पहाड़ा में तीन दूना छह काट दीजिएगा। यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिएगा बाई वन करके तो एक्स बचेगा और ये दस पचे पचास दूना सौ हो जाएगा। इतना तो आप कर ही सकते हो। तो सही जवाब हो गया इसका ऑप्शन ए। अब आते हैं डियर अगले प्रश्न की तरफ, और ये प्रश्न का आंसर आप बताइए कितना हुआ, बताइए। प्रश्न में लिखा गया है किसी संख्या के 25% का 20% एक सौ है तो संख्या बताइए। जब भी बोले किसी संख्या का तो समझिए वहां पे एक्स लाना है, तो एक्स के 25% मतलब पच्चीस बटा सौ का 20% बीस बटा सौ, एक सौ है जो है रहेगा वह बराबर के बाद आएगा, बस यही बात। 25 के पारा में चार मरतबे, 20 के पारा में पांच मरतबे। अब तो ऊपर से ऊपर कुछ कटने के लिए बचा भी नहीं है, क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिएगा, इधर एक्स बचेगा और इधर चार पच्चीस बीस से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये दो हजार हो जाएगा। इतना तो आपको समझ में आता ही है या नहीं आता है सो बताइए। उम्मीद है बात समझ में आ गया होगा। और ये ऑप्शन कहीं भी नहीं दिया गया है, इसका मतलब नॉन ऑफ these इसका सही आंसर है। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं समझने में, सही है कि। अब देखिए डियर अगला प्रश्न, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। प्रश्न में लिखा गया है किसी संख्या के 60% में 30 जोड़ने पर संख्या का 75% प्राप्त होता है, वह संख्या ज्ञात कीजिए। किसी संख्या के 60%, कोई संख्या है पता नहीं, मान लेते हैं एक्स है, इसका 60% तो साठ बटा सौ में 30 जोड़ने पर तो 30 इसमें जोड़ दिए, संख्या का 75% प्राप्त होता है, यानी कि ये संख्या का 75% वह संख्या है। वह संख्या है का मतलब क्या हुआ, एक्स का मान बताना है। ये पहला तरीका। यहां से काटेगा तो ऐसे कटेगा, दो के पारा में दो तीन छह, दो पच्चीस दस, यहां से काटेगा पच्चीस तीन पचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, ये हुआ डियर थ्री एक्स बटा फाइव, ये थ्री एक्स बटा फोर इधर ले आइए, थ्री एक्स बटा फोर माइनस में, ये प्लस थ्री इधर आके माइनस तीस, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं। पांच और चार का एलसीएम बीस होता है, चार तीन बारह एक्स माइनस पंद्रह एक्स बराबर माइनस तीस। अब यहां से घटाइएगा तो ये माइनस तीन एक्स बटा बीस आएगा, तो माइनस तीन एक्स बटा बीस बराबर माइनस तीस बटा में वन। अब ये दोनों तरफ माइनस है ऊपर में, तो माइनस है माइनस को आप उड़ा दीजिए, तीन के पारा में दस बार उड़ा दीजिएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिएगा, एक्स का मान आ जाएगा दो सौ। तो सही जवाब हो गया ऑप्शन बी।
ये था पहला तरीका। आप देखिए डियर, ऐसे प्रश्न को बनाने का एक दूसरा तरीका। आप सभी को पता होगा कि दुनिया में कोई भी संख्या या कुछ भी जो होता है वो अपने आप में सौ परसेंट होता है। तो यहाँ पे संख्या को जो हम एक्स माने थे, किसी संख्या के साठ परसेंट में तीस जोड़ने पर, तो यह जो संख्या होगा अपने आप में हम मान लेंगे सौ परसेंट। तो लेट संख्या बराबर क्या, सौ परसेंट, और लेट संख्या बराबर सौ परसेंट। संख्या जो है अपने आप में सौ परसेंट है, इस संख्या का साठ परसेंट। तो अगर सौ परसेंट आप माने हैं, सौ परसेंट का जितना परसेंट निकालेगा वह उतना ही परसेंट आएगा, यानी कि सौ परसेंट का साठ परसेंट, तो साठ परसेंट लिखे, इसमें तीस जोड़ने पड़ता, तीस जोड़ दिए और बराबर संख्या का पचहत्तर परसेंट प्राप्त होता है, यानी कि सौ परसेंट का पचहत्तर परसेंट पचहत्तर परसेंट हो गया। इसको इधर लाइए चाहे इसको उधर ले जाइए, बात तो एक ही पड़ेगा। साठ परसेंट इधर है, पचहत्तर परसेंट को इधर लाइएगा तो घट जाएगा, घटेगा तो यह माइनस पंद्रह परसेंट देगा और ये माइनस तीस हो जाएगा, माइनस से माइनस कैंसिल, तो पंद्रह परसेंट का मान आ गया तीस। तो एक परसेंट का मान कितना होगा, एक परसेंट का मान डिवाइड करेंगे तो दो आएगा। हमको चाहिए वह संख्या यानी कि सौ परसेंट का मान, तो सौ परसेंट कितना होगा, एक परसेंट दो, तो सौ परसेंट दो सौ, यानी कि आप इस तरीका से बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अब देखिए डियर अगला प्रश्न, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। लिखा गया है एक संख्या स्वयं के 80 परसेंट से अठारह अधिक है, वह संख्या ज्ञात कीजिए। दो तरीका से बना सकते हैं, पहला तरीका तो आप एक्स मान के बना सकते हैं और दूसरा तरीका आप 100 परसेंट मान के बना सकते हैं। हम दोनों तरीका बताते हैं ताकि आपको सीखने में आसान हो। तो स्वयं के मतलब मान लेते हैं कि वो संख्या एक्स है, पहले एक्स वाला भी सीख लीजिए, बाद में आप हॉट ट्रिक भी सीख लीजिएगा। लेट संख्या बराबर एक्स, जितना ज्यादा आप मेथड सीखेंगे उतना आप कंफ्यूज नहीं करेंगे, उतना आप टैलेंटेड बनेंगे, उतना तरीका से बना सकते हैं। अगला प्रश्न जो नया होगा जिसको हम नहीं बताएंगे उसको भी आप बना सकते हैं, इतना आपके पास क्षमता हो जाएगा प्रश्न को समझने का और बनाने का। इसीलिए अधिक से अधिक मेथड को सीखिए, घबराइए नहीं। ऐसा मत सोचिए कि सर इतना मेथड सिखाइएगा तो हम क्या सीखेंगे और क्या वहाँ पे अप्लाई करेंगे, क्या बनाएंगे। आप जितना सिखाएंगे ना उतना सीखिए और उसके बाद देखिए अपने आप में तुलना करके कि पहले से आप ज़्यादा बेटर है कि नहीं है। तो लेट संख्या बराबर एक्स, तो एक संख्या के स्वयं के 80 परसेंट से 18 अधिक है। एक संख्या एक्स है, ये जो संख्या है स्वयं के 80 परसेंट से 18 अधिक है, मतलब ये जो संख्या होगा स्वयं के 80 परसेंट, तो एक्स का 80 परसेंट, तो एक्स का 80 परसेंट से 18 अधिक है, यानी कि 18 अधिक है। वह संख्या ज्ञात कीजिए, यानी कि एक्स का मान बताना। अब इसको माइनस कीजिएगा, बीस चौका बीस पच्चीस सौ काट लीजिएगा, एक काट के इधर लाइएगा, एक्स में से आप माइनस कीजिएगा चार एक्स बटा में पाँच और यह बराबर हो जाएगा अठारह। यह ऐसे कीजिएगा, पाँच एक एलसीएम पाँच, पाँच एक्स में से चार एक्स घटाइएगा तो सिर्फ एक्स बचेगा, ये बराबर अठारह बट्टे पाँच। यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिएगा, आंसर मिल जाएगा आपको नब्बे, यानी कि वह संख्या कितना है, नब्बे है। यह तो था एक्स मान के, बिना एक्स मान के।
लेट संख्या बराबर सौ परसेंट, लेट संख्या बराबर सौ परसेंट। एक संख्या मतलब ये जो संख्या है सौ परसेंट, यह क्या है? तो यह अपना अस्सी परसेंट से अठारह अधिक है, यानी कि अपना अस्सी परसेंट तो खुद का अस्सी परसेंट अस्सी परसेंट होगा, अठारह अधिक है तो अठारह अधिक कर दिया। इसको इधर ले आइएगा तो बीस परसेंट होगा, बीस परसेंट बराबर अठारह। लेकिन हमें संख्या चाहिए तो संख्या बराबर क्या होता है? तो डियर संख्या बराबर होता है सौ परसेंट माने हैं तो सौ परसेंट, यानी कि सौ परसेंट का मान कितना हो जाएगा? अठारह बटे बीस परसेंट और गुने सौ परसेंट। कुल मिलाकर के बोले तो यहाँ से भी पांच बारे में कटेगा और अठारह पचे नब्बे ही आएगा। उम्मीद है दोनों तरीका आपको समझ में आ गया होगा और सीख भी गए होंगे। अगला प्रश्न, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। एक संख्या का 400 परसेंट छियानवे है, इस संख्या का 75 परसेंट आपको बताना है। संख्या का 400 परसेंट छियानवे है, इस संख्या का 75 परसेंट बताना है, तो कैसे बनाइएगा? इसका यह मतलब हुआ कि चार संख्या कुछ भी रहे, अगर उस संख्या का हम 400 परसेंट निकाल दिए तो यह छियानवे है, यानी कि छियानवे के बराबर। अब उसी संख्या का हमको 75 परसेंट चाहिए, तो हमको 400 परसेंट का मान से जरूरी नहीं है, हमको 75 परसेंट के मान से जरूरी है, यानी कि 75 परसेंट बराबर ये छियानवे इधर ले जाइएगा इसको बटा में, तो एक परसेंट का मान आएगा, तो 400 परसेंट को नीचा कीजिएगा, एक परसेंट का मान आया। हमें चाहिए 75 परसेंट का मान, तो 75 से कर देंगे गुना। अब ऐसा करने पर, ऐसा करने पर क्या होगा, ये कट जाएगा परसेंट से परसेंट। 25 के पार आपको आता है, 25 के पहाड़ा में पच्चीस अट्ठे चार सौ, सॉरी सॉरी पच्चीस अट्ठे नहीं, पच्चीस के पहाड़ा में सोलह चार सौ और पच्चीस के पहाड़ा में तीन, सोलह के भी पहाड़ा आपको आता है सोलह छह छियानवे, मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा अड़तालीस, सॉरी सॉरी छत्री अठारह। अब छत्री अठारह यहाँ पे कहीं नहीं दिख रहा है, इसका यह मतलब हुआ कि नॉन ऑफ दिस इसका सही आंसर है। उम्मीद है बात यहाँ तक समझ में आ गया होगा, कोई प्रकार की दिक्कत नहीं होगा। अब देखिए डियर अगला प्रश्न, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने सत्रह। एक संख्या के 150 परसेंट में से 60 घटाने पर वह संख्या स्वयं प्राप्त होती है, संख्या है। एक संख्या के 150 परसेंट में से 60 घटाने पर वह स्वयं प्राप्त होगा। इसका मतलब है कि अगर हम संख्या को 100 परसेंट मान लें, अब पहला जो कोई चालू होगा नया प्रश्न तो उसको हम दो तीन मेथड से बताएंगे, फिर जो बेस्ट मेथड रहेगा ना, जिसका अप्लाई आपको बार बार करना है, उसको हम लगातार यूज करेंगे अगले प्रश्न से, ठीक ना। तो कोई एक प्रश्न का, दो प्रश्न का हम बढ़िया से डिटेल में बताएंगे। तो हर बार आइएगा ना कि सर सबको डिटेल में बताइएगा तो समय अधिक लगेगा, नहीं, सबको हम उस तरीका से बनाएंगे जिस तरीका से वो आसान होगा।
मान लेते हैं कि लेट संख्या बराबर क्या, सौ परसेंट। अब लेट संख्या बराबर सौ परसेंट, एक संख्या के एक सौ पचास परसेंट, अब इस संख्या के जितना परसेंट निकलेगा वह उतना ही निकल के आएगा। तो इस संख्या के एक सौ पचास परसेंट एक सौ पचास परसेंट हो गया, इसमें से साठ घटा दीजिए तो साठ घटा दीजिए, और ऐसा करने पर वह संख्या खुद प्राप्त होगा, यानी कि बराबर में अपने आप को यह सौ परसेंट आएगा। अब यहां से बताना है कि वह संख्या ज्ञात कीजिए, मतलब सौ परसेंट का मान ज्ञात कीजिए। अब सौ परसेंट का मान कैसे ज्ञात कीजिएगा? कहिए कि सर ये तो सौ परसेंट का मान ही थे, सही बात है सौ परसेंट का मान है, लेकिन ऐसा तो आंसर में नहीं ना है। आपको करना क्या पड़ेगा, इस सौ परसेंट को इधर लाना पड़ेगा। एक सौ पचास में से सौ परसेंट घटाइएगा तो इधर बचेगा आपको डियर पचास परसेंट, और ये साठ उधर चला जाएगा। अब पचास परसेंट का मान साठ है, हमको चाहिए सौ परसेंट का मान, दुगना कर देंगे तो कोई दिक्कत, दुगना कर देंगे तो यह सौ परसेंट हो जाएगा, दुगना पचास गुना सौ, साठ गुना एक सौ बीस, मतलब वह जो संख्या है वह अपने आप में क्या है, एक सौ बीस है। यहां तक कोई दिक्कत तो बताइए। सब तेज तेज काट लेते हैं, ठीक है।
अब देखिए डियर अगला प्रश्न, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। लिखा गया है, यदि n का n परसेंट इक्यासी है, n का मान बताइए। सो इजी प्रश्न है, n का n परसेंट तो n गुने का मतलब गुना एन परसेंट तो ऐसे कर दीजिएगा, यह इक्यासी है। अब यहाँ को एन से एन गुना कीजिएगा तो एन स्क्वायर परसेंट आ जाएगा, जो कि इक्यासी के बराबर है। अब यहाँ से एन स्क्वायर, अब स्क्वायर हटाइएगा, देखिए या परसेंटेज इधर है, परसेंटेज इधर है, ये परसेंट का मतलब एक बटा सौ हुआ, ये बराबर इक्यासी हुआ, ये सौ उधर चला जाएगा तो मल्टीप्लाई में चला जाएगा, यानी कि यह इक्यासी सौ हो जाएगा। अब स्क्वायर हटाएंगे तो रूट अंडर चढ़ाएंगे, और यह किसका स्क्वायर है तो नब्बे का स्क्वायर है, सो इजी बात है। तो इसका सही आंसर हो गया ऑप्शन डी। कर लेंगे, कोई तकलीफ नहीं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। प्रश्न में लिखा गया है यदि एन का साठ परसेंट का साठ परसेंट नब्बे हो तो एन का मान ज्ञात कीजिए। एन का साठ परसेंट तो एन का साठ परसेंट फिर का साठ परसेंट नब्बे हो यानी कि बराबर नब्बे। अब यहाँ करना क्या है, देखिए एन गुने ये साठ परसेंट है तो साठ बटा में सौ लिखिए। आप थोड़ा शॉर्ट करना सीखिए, मन ही मन सोचिए कि साठ परसेंट है तो यानी कि साठ बटा सौ होगा। अब साठ बटा सौ होगा, बीस के पारे में काटेंगे बीस तीन साठ और बीस पच्चीस सौ, यानी कि इसको हम डायरेक्ट तीन बटा पांच लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? बोलिए कि सर लिख सकते हैं। बराबर यह नब्बे बटा में एक हो जाएगा। शुरुआत से बताते हुए आ रहे हैं कि बीच में बराबर का चिन्ह हो, इधर सब गुना में हो, उधर भी सिंगल हो या गुना में हो, तो ऊपर से ऊपर काट लेंगे ना तो ज्यादा बेटर रहेगा और आसान हो जाएगा आगे। ये तीन के पहाड़ा में तीस कटेगा और ये तीन के पहाड़ा में दस कटेगा। अब यहाँ सिर्फ एन बचा, एन बाई वन। अब एन बाई वन ये पांच गुने पांच ये चला जाएगा उधर, यानी कि एन बराबर पच्चीस पच्चीस दाएं के अढ़ाई सौ नहीं हुआ। इतना जल्दी आप आंसर निकाल पाएंगे कि नहीं, समझ में आ रहा है या नहीं बोलिए। अगले प्रश्न की तरफ, और एक बात और, अगला प्रश्न बनाने से पहले आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सबसे बेटर यहीं पढ़ाया जाएगा मैथ रीजनिंग का मैराथन क्लास, एकदम बेसिक से हाई लेवल तक, भटकते कहाँ हैं। और साथ में अगर आपका बेसिक बहुत कमजोर है मैथ या रीजनिंग का, तो अपना बैच स्टार्ट हो रहा है, जिसके बारे में आपको बता दिए शुरुआत में, तो देख लीजिएगा और आर के पी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा और वहां से बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं। बिल्कुल छोटा सा रकम है, इतना छोटा सा रकम है कि जो आपके एक टाइम का पॉकेट खर्च होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। किसी संख्या के दसवें भाग तथा उस संख्या के दो परसेंट का अंतर एक सौ छियानवे के पचास परसेंट के बराबर है, तो वह संख्या ज्ञात कीजिए। किसी संख्या के दसवें भाग, अब देखिए यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि संख्या को मान सकते हैं, संख्या एक्स ना मान के आपको बताएं कि सबसे बेस्ट तरीका है कि संख्या बराबर आप मान लीजिए सौ परसेंट। अब ये संख्या हम सौ परसेंट मान लिए, तो किसी संख्या के दसवां भाग, अब सौ का हम दसवां भाग बोले यानी कि दस से डिवाइड करने के लिए बोल रहे हैं, तो दसवां भाग यानी कि दस से डिवाइड, जैसी दस से डिवाइड करेंगे ये आ जाएगा दस परसेंट। तो किसी संख्या के दसवां भाग यानी कि दस परसेंट तथा उस संख्या का दो परसेंट, सौ का दो परसेंट दो ही होगा, का अंतर यानी कि घटाव जो है एक सौ छियानवे के पचास परसेंट के बराबर, यानी एक सौ छियानवे पचास परसेंट का मतलब मन ही मन सोचिए, पचास बटा में सौ, पचास के पारा में एक बारे, पचास के पारा में दो बारे में, यानी कि एक बटा दो। ये काटिएगा, ये छियानवे लिखाएगा ना, ये काटिएगा तो दोनों में अठारह, दो अठे सोलह, अंठानवे आ जाएगा। यहां से घटाइएगा तो आठ परसेंट बराबर हो गया कितना डियर, अंठानवे। हमको बताना है संख्या यानी कि सौ परसेंट का मान, तो सौ परसेंट बराबर अंठानवे बटे आठ गुने सौ, परसेंट से परसेंट तो ऐसे भी कट जाएगा। अब काटने तो आपको आता है बढ़िया से, चार के पारा में दो काटिए, चार के पारा में पच्चीस काटिए, दो के पारा में उनचास काटिए और उनचास का मल्टीप्लाई पच्चीस से कर लीजिए। अब उनचास का मल्टीप्लाई पच्चीस से करना है, कैसे कीजिएगा, मन ही मन आप सोचिए, उनचास न होकर यदि पचास होता, उनचास न होकर यदि यह पचास होता और तब मल्टीप्लाई अगर हमको पच्चीस से करना होता तो हम झट से बंद कर लेते, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस लिखते और उस पर एक जीरो बैठा देते, यानी कि आंसर बारह सौ पचास के आसपास डगमगाना चाहिए, जो कि आपको दिख रहा है बारह सौ पचास के आसपास बारह सौ पच्चीस, यानी कि सही जवाब बोले तो ऑप्शन डी हो जाएगा। ऐसे भी आप गुना करके ले आएंगे, इतने इंटेलिजेंट हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। प्रश्न में यही दिया गया है कि एक सौ साठ का पैंतालीस परसेंट बटे व्हाट बराबर बहत्तर, तो व्हाट का मान बताइए। अब करने का तरीका देखिए, एक सौ साठ का मतलब गुना पैंतालीस परसेंट लिखिए, कहीं से कोई दिक्कत नहीं, व्हाट के जगह पे एक्स मानिए बराबर बहत्तर बटा में एक दे लीजिए, कोई तकलीफ नहीं। आपको हम अभी तुरंत बताएं कि बीच में बराबर का चिन्ह रहे, इधर गुना में रहे या इधर गुना में रहे या सिंगल सिंगल भी रहे तो ऊपर से ऊपर और नीचे से नीचे काट सकते हैं। तो नौ के पहाड़ा में नौ पच्चे पैंतालीस, नौ अट्ठे बहत्तर, कोई दिक्कत किसी को? ये पांच परसेंट हुआ और यह एक सौ हुआ। अब करना क्या पड़ेगा आपको कि एक सौ, अब देखिए आठ के पारा में भी लगता है कट जाएगा, आठ है कम आठ, आठ दूना सोलह यानी कि यह बीस हो गया। तो अब सिंपल्स में लिखिएगा कि बीस गुने पांच परसेंट बाटा में एक सा बराबर इधर कुछ नहीं तो वन। अब करना क्या है कि एक्स को ये नीचे है ना तो इसको उधर ले जाते हैं, अच्छा रहेगा। तो बीस गुने पांच परसेंट अब बराबर इधर आ गया एक्स, ये पांच परसेंट का मतलब पांच बटा सौ, तो बीस गुने पांच बटा सौ अब किसको पता नहीं कि बीस पच्चीस सौ कटेगा, ये पांच से पांच कटेगा, बराबर एक्स था, पूरा का पूरा कट गया, इसका मतलब एक बचा, जो कि आंसर सी में दिया गया। कर लीजिएगा, कोई तकलीफ नहीं। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल ये रहा आपके सामने। प्रश्न में क्या दिया गया है, तो प्रश्न में दिया गया है एक संख्या के 45% तथा उसी संख्या के 20% के बीच 8.75 का अंतर है, तो उस संख्या का 40% बताइए। क्या कीजिएगा, 40% बताना है उस संख्या का। एक संख्या के 45% तथा उसी संख्या के 20%, अंतर इतना का। हम मान लेते हैं कि जो संख्या होगा वह अपने आप में कितना होगा डियर, 100%। इसी संख्या का 45% तो 45 खुद हो जाएगा परसेंट में, उसी संख्या के 20% तो 20% हो जाएगा। इसके बीच का अंतर बोले तो 8.75, तो दशमलव में मत लिखिए, दशमलव को तोड़ के लिखिए डायरेक्ट। दशमलव के बदला एक और उसके आगे दो अंक तो बटा में दो जीरो। 45 में से 20 घटाने आपको आता है, बोलेगा यस सर आता है, तो 25 घटाइए, 25%। अच्छा 25% को आप 25 बटा सौ लिखिएगा, कोई आपको मना नहीं कर सकता है। बराबर में 875 बटा में 100 लिखिएगा। अब वही बात है, फिर सिंगल सिंगल बीच में बराबर का चीज ऊपर से ऊपर नीचे नीचे कट सकता है, कहीं से कोई शक नहीं। जब कहीं से कोई शक नहीं तो ये ऐसे काट लीजिए ना, और 25 के पारा में कट जाएगा। 25 तिहाई पचहत्तर, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, इधर क्या बचा एक। अब यह एक बचा, एक बराबर 35। बोले कि सर 35 आ गया, तो हमको पूछता है कुछ संख्या का 40% बताइए, तो एक बराबर 35 आ गया, तो क्या अभी भी आप 100% निकालेंगे क्या? नहीं, अब आपको 100% नहीं निकालना है। आप सभी को पता होना चाहिए कि 100% के बदला में हम 100 गुने एक बटा सौ लिखेंगे तो यह एक देगा। यानी कि या तो हम परसेंट में 100% का मान निकाले तब भी वही संख्या आएगा, या उसके बदला में हम एक का मान निकाले, यानी कि संख्या प्राप्त हो गया, कितना आ गया यह 35, तो संख्या की प्राप्ति हो गया। अब आप कहिए कि सर अगर 100% है, हम परसेंट मान के बनाते तब कैसे आता है 35, उसका भी जवाब है। ऐसे किए तो 35 आ गया ना। अगर हमको 100% का मान लाना है तब ऐसे करना होगा। कैसे करना होगा, ये 25% था, घटा के कितना था ये डियर 25%, तो 25% बराबर 875 बटा में था 100, यही था। ये 25% का मान है, हमको चाहिए 100% का मान। तो सिंपल सा बात है कि इसको हम 4 गुना कर देंगे इधर, 25% गुने अगर हम 4 कर दें तो इधर भी हमको 875 बटा सौ जो लिखा हुआ है इसको 4 से मल्टीप्लाई करना होगा। इधर तो 100% आराम से बन जाएगा, और लेकिन इधर 25 मरतबे कटेगा और फिर यह कटेगा तो 35 मरतबे कटेगा।
तो यहाँ से भी डायरेक्ट आ गया पैंतीस परसेंट सौ परसेंट का मान, किसी भी तरीका से निकालेंगे सौ परसेंट का मान वही आएगा। अब यह संख्या का हमको चालीस परसेंट बताना है, इसका यह मतलब हुआ कि पैंतीस, चालीस परसेंट मतलब चालीस बटा सौ, इतना तो आपको करने आता ही होगा। दो के पहाड़ा में काटेगा दो दूना चार, दो पच्चीस दस, पाँच के पहाड़ा में सात काटिएगा, गुना कीजिएगा चौदह आएगा, ऑप्शन बी मारिएगा, हो जाएगा कि नहीं? कोई दिक्कत यहाँ तक समझने में? कैलकुलेशन का बात तो आप कर लेंगे, अगर आप कैलकुलेशन इतना कमजोर है तो आपको हमको घर आना पड़ेगा पढ़ाई करने के लिए, ऐसा नहीं होगा। नेक्स्ट अगला सवाल ये रहा आपके सामने ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी थ्री में क्या लिखा गया है, संख्या साठ संख्या अस्सी से कितने प्रतिशत कम है? अब संख्या जो साठ है वह संख्या अस्सी से कितना परसेंट कम है? तो ध्यान दीजिए, संख्या साठ संख्या अस्सी से, तो ये साठ है और यह अस्सी है। साठ जो है से कम है, बात तो सही है, किससे कम है से बताइए, अस्सी से कम है, कितना कम है? तो कहिए कि सर कम की बात करें तो बीस कम है, और बीस कम है तो किससे कम है? तो बीस कम है अस्सी से ना, तो डिवाइड अस्सी। अब प्रतिशत बदलना है तो बताए थे ना सौ से गुना। अब काटनी आपको नहीं आता है क्या, दो चौके आठ काटेंगे, ये चार से काटेंगे पच्चीस बारे में, तो आंसर नहीं मिल जाएगा पच्चीस परसेंट। कोई दिक्कत यहाँ तक समझने में? नेक्स्ट सवाल पे आ जाए। अगला सवाल, अगला सवाल यही कहता है कि पाँच परसेंट सात परसेंट का कितने परसेंट है? पाँच परसेंट सात परसेंट का जिसमें का लग जाए उसको नीचे, तो का लगा है सात परसेंट में, जो बच गया उसको ऊपर, प्रतिशत में बदलना है तो सौ परसेंट से गुना, ये परसेंट से परसेंट खुद कटेगा, ये सौ को पाँच से गुना कीजिएगा तो पाँच सौ परसेंट बटा में सात आ जाएगा। अब यहाँ से काटिए, बटा में सात आपको दिख रहा है ऑप्शन डी में, क्या ऑप्शन डी को अगर हम तोड़ेंगे तो पाँच सौ परसेंट बटा सात देगा, या आप इसको भी तोड़ लीजिए ना, सात सत्ते उनचास, सात कम सात, तीन बटे सात आ जाएगा। तो पूर्णांक में आपको तोड़ने आता होगा, नहीं आता है तो बताइए। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं और अगला सवाल ये रहा आपके सामने। प्रश्न में दिया गया है कि पाँच बटे आठ प्रतिशत प्लस में आठ बटे पाँच परसेंट और प्लस में पाँच बटे दो परसेंट बराबर क्या होगा, और ये बताना है बिना परसेंट के। करने का वही तरीका रहेगा भिन्न का जोड़, यानी कि सीधा सीधा अगर हम बोले तो करना क्या पड़ेगा ना आपको कि आठ पाँच दो का एलसीएम ले लीजिए, हम डायरेक्ट एलसीएम ले लेते हैं। आठ पाँच दो का एलसीएम सबको पता है कि चालीस होगा, तो यहाँ पे चालीस लिख देना है। आठ पचे चालीस यानी कि पचे पच्चीस परसेंट होगा, पाँच अट्ठे चालीस यानी कि अट्ठे अट्ठे चौंसठ परसेंट होगा, दो के बीस यानी कि पच्चीस बीस पाँच सौ परसेंट होगा। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं। अब इस सबको आपस में जोड़िएगा, यही करना पड़ेगा ना। चौसठ और पच्चीस को जोड़ दीजिए सिर्फ, चौसठ और पाँच उनहत्तर और बीस नवासी। अब नवासी कितना नवासी, तो पाँच सौ नवासी परसेंट और बाटा में बोले तो चालीस। जैसी परसेंट हटाइएगा इसको गुना में एक बटा सौ लिख दीजिएगा।
अब करना क्या पड़ेगा, तो करना पड़ेगा डियर चार से डिवाइड। और जब चार से डिवाइड कर देंगे तो क्या करना पड़ेगा, दशमलव बैठाना पड़ेगा। तो आप, आपको हम सिंपल तरीका बताते हैं डिवाइड करने का। ये आप ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं, पाँच सौ नवासी बटा में चार गुने दस गुने एक बटा सौ, ऐसे आप लिखना जानते हैं। तो चार से जैसे ही इसमें डिवाइड करेंगे तो चार एकम चार, एक और आठ चार चौक सोलह, दो और नौ चार सत्ते अट्ठाईस, दशमलव एक, दशमलव एक आ रहा है ना, तो चार दूना आठ और चार पचे बीस, यहाँ पे जो आया वह कितना आया डियर, एक सौ सैंतालीस दशमलव दो पाँच इतना आया। और बाटा में बोले तो कितना है, एक हजार है। अब इसमें हमको दशमलव बैठाना है। दशमलव बैठाने का मतलब हुआ कि ये दशमलव को छोड़ दीजिए, इसको भूल जाइए तत्काल। अब जो दशमलव बैठाना पड़ेगा, दशमलव इसके बाद तीन अंक होना चाहिए, मतलब तीन जीरो है तो दशमलव के बाद तीन अंक होना चाहिए, लेकिन तीन अंक कहाँ से होना चाहिए, तो ये दशमलव को छोड़िए इधर से होना चाहिए। तो इधर से होने का मतलब हुआ ये दशमलव यहाँ पे आएगा, यानी कि zero point one four seven two five. ऐसे क्या होगा कि दशमलव हट जाएगा, ये जैसी दशमलव बैठाइएगा तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए आ जाएगा। आपको जैसे भी कैलकुलेशन करना है आंसर यही आएगा। करने का सबसे बेस्ट तरीका मैंने आपको बता दिया है। अगर इससे बेस्ट तरीका की बात करें तो कैलकुलेटर डायरेक्ट आ जाएगा। अगले सवाल की तरफ बढ़े। अगले सवाल ये रहा आपके सामने, सत्तर का कितना प्रतिशत दो सौ पैंतालीस है। अब क्या कीजिएगा, सत्तर परसेंट बोला है तो सत्तर परसेंट तो आप लिखिएगा ही, का बोला है तो गुना दीजिए, कितना प्रतिशत, सपोज that x प्रतिशत, कितना प्रतिशत, एक्स प्रतिशत जो है वह दो सौ पैंतालीस है। इतना तो आप कर लीजिएगा। इतना यदि आप कर लेते हैं तो ये सत्तर बटा सौ लिखेगा, यानी इसका मतलब सात बटा दस हो जाएगा काटने के बाद, गुने एक्स परसेंट बराबर दो सौ पैंतालीस। एक्स परसेंट का मान हमें चाहिए, सात बटा दस को उधर ले जाइए, एक्स परसेंट बराबर दो सौ पैंतालीस बटा में एक, सात बटा दस को पलटेंगे दस बटा सात, काटने कूटने में आप माहिर हैं, सात के पारा में सात या इक्कीस बच गया तीन पाँच सात पचे पैंतीस, यानी कि एक्स परसेंट का मान आ गया साढ़े तीन सौ, यानी कि करेक्ट आंसर बोले तो ऑप्शन बी हो जाएगा। कोई दिक्कत समझने में? अगले सवाल की तरफ आए। अब देखिए डियर, इस प्रश्न को लिखा गया है कि एक परसेंट के आधे को दशमलव में व्यक्त कीजिए। एक परसेंट के आधा, अरे भाई साहब एक परसेंट ही हुआ, इसका आधा करना है। सबको पता है कि परसेंट हटाते हैं तो गुना में एक बटा सौ लिखते हैं, यानी कि एक बटा दो सौ हो गया। अब एक बटा दो सौ हो गया तो डिवाइड करने आपको आता है कि नहीं आता है? बोलिए कि नहीं सर नहीं आता है, थोड़ा डिटेल में बताइए। तो दो सौ लिखे ऐसे, एक में डिवाइड कर रहे हैं दो सौ से, जीरो और एक दशमलव देंगे तो यहाँ पे सिर्फ एक जीरो देने का इजाजत है, दशमलव के बदले में सिर्फ एक जीरो। आगे अगर आपको जीरो का जरूरत इधर भी जीरो तो इधर भी जीरो, और जीरो का जरूरत इधर भी जीरो और इधर भी जीरो। अब पांच बार में लग जाएगा एक हजार। तो ऐसे करने पर ये कट जाएगा। कटने के बाद इसका भागफल कितना है, जीरो पॉइंट जीरो जीरो फाइव, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है, बन जाएगा ना, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए डियर इस प्रश्न को, प्रश्न में लिखा गया है सीता एवं रीता की उम्र क्रमशः बारह वर्ष तथा पंद्रह वर्ष है, तो रीता सीता से कितना परसेंट बड़ी है। सो इजी बात है, करना कैसे देखिए, सिंपल सा सोचिए कि सीता का उम्र बारह वर्ष है, यहां पे लिखते हैं सीता का उम्र बारह वर्ष और रीता का उम्र है पंद्रह वर्ष। पूछा गया है रीता जो है, रीता रीता सीता से कितना परसेंट बड़ा है। अच्छा बारह कितना है पहले ये देखिए, ये बारह साल का, ये पंद्रह साल का, यानी कि यह तीन साल बड़ा है। परसेंट में बताना है तो ऐसे निकालिए, बारह कितना है तो तीन साल, और बारह है तो किससे है, रीता अगर बड़ी बड़ी है तो किससे बड़ी है, सीता से। तो जिससे बड़ी रहेगा उसको कंपेयर करके नीचे करेंगे, यानी कि बारह को नीचा गुना कर देंगे सौ परसेंट से, तीन चौके बारह काटेंगे इसको पच्चीस परसेंट कट जाएगा, यानी कि सही जवाब बोले तो ऑप्शन डी हो जाएगा। उसके बाद निर्देश दिया गया है कि प्रश्न संख्या उनतीस से चौंतीस तक के लिए एक सौ अट्ठाईस विद्यार्थियों की एक क्लास में बत्तीस लड़कियां हैं। एक सौ अट्ठाईस विद्यार्थियों की एक क्लास में स्टूडेंट की संख्या बोले तो एक सौ अट्ठाईस है, इसमें से बत्तीस लड़कियां हैं, गर्ल्स बोले तो थर्टी टू। कोई बताएगा कि बॉयज कितना होगा? तो एक सौ अट्ठाईस में से बत्तीस घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ अट्ठाईस में से बत्तीस घटा देंगे, अगर अट्ठाईस घटाते तो यह सौ बचता, लेकिन हमको बत्तीस चार और ज़्यादा घटाना, यानी कि नाइन्टी सिक्स होगा, यानी कि ये हो जाएगा नाइन्टी सिक्स। घटा लीजिए जैसे घटाना है, गर्ल्स थर्टी टू बॉयज नाइन्टी सिक्स। अगला प्रश्न में पूछा गया है क्लास में कितने प्रतिशत लड़कियां हैं, तो जो पीछे इंफॉर्मेशन दिया गया है उसके आधार पे आपको पता चल गया है कि इसमें गर्ल्स की संख्या थर्टी टू है और बॉयज की संख्या बोले तो नाइन्टी सिक्स। ये पूछा है कितना परसेंट लड़कियां है, तो लड़की की संख्या निकालना है परसेंटेज में, तो गर्ल्स परसेंट निकालने के लिए क्या करते हैं, गर्ल्स है कितना थर्टी टू, और कितना में से गर्ल्स है थर्टी टू, तो पूरे स्टूडेंट्स में थे, तो पूरे स्टूडेंट्स कितना है एक सौ अट्ठाईस, तो एक सौ अट्ठाईस को नीचे आप प्रतिशत में बदलना है तो सौ परसेंट से गुना, यानी कि गुने सौ परसेंट।
अब काटने कूटने में आप माहिर हैं, चार के पहाड़ा में काटते हैं, चार तीन बारह, चार दूना आठ, चार के पहाड़ा में पच्चीस परसेंट, और ये बत्तीस से बत्तीस कट जाएगा तो आ जाएगा आपके पास पच्चीस परसेंट सही जवाब। क्या अभी भी कोई दिक्कत है समझने में तो बोलिए। अब देखिए डियर, ये प्रश्न लिखा गया है क्लास में कितने प्रतिशत लड़का है, तो अभी आपने जस्ट देखा कि क्लास में गर्ल्स परसेंट बोले तो आया है थर्टी टू परसेंट। क्लास में जो भी स्टूडेंट होगा अपने आप में सौ परसेंट स्टूडेंट होता है, गर्ल्स और बॉयज मिला के। तो बॉयज को अगर निकालना है तो सौ परसेंट में से गर्ल्स का परसेंट घटा दीजिएगा तो आपके सामने आंसर आ जाएगा अड़सठ परसेंट। लेकिन ऑप्शन में कहीं नहीं दिया गया, इसका यह मतलब हुआ नॉन ऑफ these इसका सही आंसर है, बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अगला सवाल ये रहा आपके सामने थर्टी वन। थर्टी वन में क्या लिखा गया है, क्लास में लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या का कितना परसेंट है। क्लास में लड़कियों की संख्या, क्लास में लड़की कितना थी, लड़की थी थर्टी टू, लड़का कितना था नाइन्टी सिक्स। क्लास में लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या का कितना, तो लड़कियों की संख्या पूछा है तो लड़की को ऊपर रखिए, लड़कों की संख्या से तो लड़का से कंपेयर किया तो लड़का को नीचा रखिए 96। प्रतिशत में बदलना है तो 100 से गुना, बत्तीस तिहाई छियानवे डिवाइड कीजिएगा तैतीस पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट सही जवाब हो जाएगा, कोई दिक्कत। अब ये प्रश्न को देखिए, क्लास में लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या कितना परसेंट है। अब लड़कों की संख्या पूछा है तो बॉयज क्लास में कितना है 96, गर्ल्स कितना है 32। लड़का की संख्या जो है कितना परसेंट है लड़की की संख्या से, लड़का की संख्या पूछा है तो लड़का को ऊपर, लड़की की संख्या से तुलना तो लड़की को नीचे, यानी कि 32 और गुना 100 परसेंट। ऐसा करने में तो ये तीन बार में कटेगा, 300 परसेंट सही जवाब हो जाएगा। यहां तक समझने में कोई समस्या तो बताइए। अब आते हैं डियर अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने 33, क्लास में लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से कितने परसेंट कम है। यह देखिए कम बोला है। क्लास में लड़कियों की संख्या गर्ल्स 32, लड़कों की संख्या से कितना परसेंट कम है, मतलब लड़की कम है ना, तो बोलेगा यस सर लड़की तो कम है, लेकिन कितना कम है सो बताइए। तो लड़की जो कम है घटाइएगा इसको 96 में से 32, तो 6 में से 2 गया 4 कम, 9 में से 3 गया 6 कम, यानी कि 64 कम है। लेकिन हमको अंक में थोड़ी ना पूछा है कि कितना कम है, हमको पूछा है कितना परसेंट कम है। तो कितना परसेंट कम है, तो 64 कम लड़की है, किससे कम है, बॉयज से कम है, तो बॉयज को नीचे रखिए, 96 को नीचे। प्रतिशत में बदलना सबको आता है, 8 के पारा में भी काटने आता है, 4 के भी पारा में काटने आता है। अब ये 200 हो गया, अब बटा में हो गया तीन। अब 200 बटा तीन कीजिएगा प्रतिशत के रूप में, तो काटने के बाद, काटने के बाद आंसर इसमें मैच नहीं करेगा, छियासठ दशमलव छः छः परसेंट आएगा, जो कि गलत हो गया। इसका मतलब हुआ कि इसका जो आंसर है वो आंसर क्या है, नॉन ऑफ दीज है। तो उम्मीद है बात समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, और इस निर्देश का लास्ट प्रश्न है, पिछला निर्देश का। क्लास में लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या से कितना परसेंट अधिक है? तो सबको पता है कि गर्ल्स 32 थी, बॉयज के बारे में 96 था। ये ज्यादा के बारे में पूछ रहा है तो कितना ज्यादा है, तो चौसठ ज्यादा है। चौसठ अगर ज्यादा है तो किससे ज्यादा है, लड़की से ज्यादा है। तो चौसठ ज्यादा है, किससे ज्यादा है, तो लड़की से, और गुणे कर देंगे सौ, काटने आपको आता है, बत्तीस दूना चौसठ, दो सौ परसेंट आ गया, यानी कि ये भी आपका सही जवाब इसमें नहीं मिल रहा है, तो नॉन ऑफ दीज आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहां तक कोई दिक्कत तो बताइए इस निर्देश में। जय भगवान। अब देखिए डियर ये प्रश्न, ये प्रश्न में क्या लिखा गया है, बीस सदस्यों वाली एक समिति में बारह पुरुष है, तो बताइए इस समिति में महिलाओं की संख्या पुरुषों की संख्या से कितने परसेंट कम है। बीस सदस्य का एक समिति है, समिति में सदस्य कितना है, बीस। अब सदस्य की संख्या बीस आ गया, इसमें बोला गया है कि पुरुष की संख्या बारह है तो महिला हो जाएगा आठ। तो बताइए इस समिति में महिलाओं की संख्या पुरुष से कितना परसेंट कम है? कम है, महिला तो कम है, लेकिन कितना कम है, तो चार कम है। और चार कम है तो किससे कम है, पुरुष से कम है, तो चार बटे बारह गुणे सौ। ऐसा करने पर चार तिहाई बारह, सौ बटा तीन, यानी कि तैतीस पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट होता है, जो कि कहीं नहीं दिया गया है। तो इसका भी सही जवाब हो जाएगा नॉन ऑफ दीज. यहां तक कोई दिक्कत तो बताइए समझने में। अब देखते हैं डियर अगला प्रश्न, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। प्रश्न में लिखा गया है सदस्यों वाली आप देखिए डियर अगला प्रश्न, प्रश्न में लिखा गया है दस सदस्यों वाले एक परिवार में चार महिलाएं हैं, तो बताइए पुरुषों की संख्या महिला की संख्या से कितना परसेंट अधिक है। सिंपल सा बात है, सदस्य की संख्या कितना है, तो सदस्य की संख्या दस है, इस दस में से चार तो महिला है, तो पुरुष कितना हो जाएगा छह। तो बोला गया है कि पुरुष की संख्या कितना परसेंट अधिक है, तो पुरुष अधिक है है, कितना अधिक है, बोलेगा कि सर दो अधिक है, लेकिन दो तो अधिक है मान लिए, लेकिन किससे अधिक है, महिला से अधिक है ना, तो दो बटे चार, महिला को नीचे गुने सौ, दो के पहाड़ा में दो बार कटेगा, दो के पहाड़ा में पचास आएगा, ये भी कहीं नहीं दिया गया है, इसका मतलब कि सही आंसर इसका भी हो गया नॉन ऑफ these. अब ऐसा मत सोचिएगा कि सर सबका लगातार आंसर नॉन ऑफ these आ रहा है, कहीं गलती तो नहीं बता रहे हैं, कंसेप्ट बिल्कुल सही है, समझे, कहीं से भी मिला लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट सही रहेगा। एक दो गलत हो सकता है, लेकिन इतना इतना कैसे गलती होगा, नॉन ऑफ these आएगा ना आंसर, ऑप्शन में दिया गया तो आएगा ही। अब अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, इतना भी आपके पास बुद्धि बढ़ गया हो कि आप खुद से ही बता सकते हैं कि सही है कि गलत है, सो और हंड्रेड परसेंट सही है, विश्वास कीजिए। बना के भी देखिए आगे किसी भी टीचर से। एक गांव में साठ परसेंट पुरुष है तथा महिलाओं की संख्या सोलह सौ अस्सी, तो गांव की जनसंख्या बताइए। अब देखिए गांव की जनसंख्या आप सभी को पता है कि जनसंख्या जो भी होगा अपने आप में कोई भी गांव में सौ परसेंट जनसंख्या होता है। कितना होता है डियर, सौ परसेंट। तो ये जनसंख्या सौ परसेंट हुआ, इस सौ परसेंट में से पुरुष भी होगा और महिला भी होगा। पुरुष के बारे में बोला गया कि यह सिक्सटी परसेंट है, सौ परसेंट में से साठ ये हिस्सेदारी में तो चालीस ये हिस्सेदारी में रहेगा। महिलाओं की संख्या रियली में दिया गया है सोलह सौ अस्सी, इसका मतलब हुआ कि चालीस परसेंट का मान सोलह सौ अस्सी हो गया। गांव की जनसंख्या बताना है यानी कि सौ परसेंट का मान बताना है। अब किसको सोलह सौ अस्सी में चालीस परसेंट से डिवाइड करने नहीं आता है और सौ परसेंट से गुना करने नहीं आता है, सबको आता है, कर लेंगे और आंसर ही बता देंगे। परसेंट से परसेंट गायब हो जाएगा, जीरो से जीरो गायब हो जाएगा, चार के पारा में चार चार सोलह, चार दूना आठ, यानी कि बयालीस सौ कर लीजिएगा। कोई तकलीफ इस प्रश्न में तो बोलिए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। तो डियर प्रश्न में दिया गया है एक गांव में छियालीस परसेंट महिला है तथा गांव में पुरुष की संख्या महिलाओं की संख्या से चौबीस सौ अस्सी अधिक है, तो गांव की आबादी बताइए। करना क्या है, एक गांव में छियालीस परसेंट महिला है। अब देखिए जनसंख्या जो भी होता है दुनिया में, जो भी जनसंख्या होगा अपने आप में सौ परसेंट मान लीजिए, इसमें महिला भी होगा और इसमें पुरुष भी होगा। महिला के बारे में तो पहले ही बोल दिया गया कि ये छियालीस परसेंट है, तो सौ में से छियालीस घटाइएगा, इधर चौवन लिखिएगा, बोला गया है ना।
कि पुरुष की संख्या महिलाओं की संख्या से चौबीस सौ अधिक है, चौबीस सौ अस्सी अधिक है। यहाँ पे परसेंटेज में कितना अधिक है हमको ये बताइए। तो यहाँ पे परसेंटेज में अधिक है डियर, छियालीस परसेंट से चौवन परसेंट जाएगा तो ये नौ परसेंट अधिक है, यानी कि परसेंटेज में देखें तो नौ परसेंट अधिक है और रियली में अधिक बोले तो चौबीस सौ अस्सी। और आपको चाहिए क्या आबादी, आबादी मतलब सौ परसेंट, तो सौ परसेंट का मान क्या होगा, सौ परसेंट का मान, तो सौ परसेंट का मान चौबीस सौ अस्सी बाटा में नौ और गुने में सौ। काटने आपको आता है क्या, कटेगा कि नहीं, नौ दूना अठारह छह आठ, नहीं कटेगा। जब नहीं कटेगा, परफेक्ट मल्टीप्लाई होगा ही नहीं, तो समझ जाइए कि इसका आंसर नॉन ऑफ दीज होगा, तो नॉन ऑफ दीज होगा। यहां तक किसी को कोई दिक्कत तो बताइए। अब देखिए डियर, ये प्रश्न को लिखा गया है कि एक गांव में छियालीस परसेंट महिला है तथा गांव में पुरुषों की संख्या महिलाओं की संख्या से चौबीस सौ अस्सी अधिक है, तो गांव की आबादी बताइए। गांव की आबादी जो भी होगा अपने आप में हंड्रेड परसेंट मान लीजिए, तो जनसंख्या या बोलिए आबादी बोलिए सब सौ परसेंट होगा। इसमें महिला भी है और पुरुष भी है। महिला के बारे में बोला गया छियालीस परसेंट है, तो सौ में से छियालीस घटाइएगा, इसको लिखेगा चौवन परसेंट। यहाँ पे पुरुष अधिक है, लेकिन अधिक है कितना, तो परसेंटेज में देखिएगा तो नौ परसेंट अधिक है। अब लेकिन रियल में अधिक बोले तो चौबीस सौ अस्सी, और हमें चाहिए गांव की आबादी मतलब सौ परसेंट का मान, तो सौ परसेंट का मान निकाल लीजिए। इतना आपको आता है ना, चौबीस सौ अस्सी बटा में नौ गुने सौ, इसको जब काटिएगा तो ये पूरा पूरा नहीं कटेगा। देखिए ना, आठ चार बारह दो सोलह, नहीं कटने वाला है नौ से। जब ये नौ से नहीं कटेगा इसका मतलब दशमलव में तो जनसंख्या हो नहीं सकता है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option E, none of these. यहां तक शिकायत बोलिए। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न डियर ये रहा आपके सामने। प्रश्न में क्या लिखा गया है, एक कार्यालय में बावन परसेंट कर्मचारी पुरुष है, कार्यालय में महिला कर्मचारियों की संख्या पुरुष कर्मचारियों की संख्या से चौबीस कम है, तो बताइए कार्यालय में कुल कितने कर्मचारी है। कुल जब बोलना कि कुल कर्मचारी कितना है, कुल सदस्य कितना है, कुल जनसंख्या कितना है, तो सबको सौ परसेंट मानिए। मान लेते कर्मचारी सौ परसेंट है, इसमें पुरुष भी है और महिला भी है। पुरुष के बारे में क्लियरली बोला गया है ये बावन परसेंट है, मतलब ये अड़तालीस परसेंट होगा। बोला यह भी गया है कि महिला कर्मचारियों की संख्या पुरुष कर्मचारियों से चौबीस कम है। अच्छा, कम तो है, जरूर है कम, कितना कम है यहाँ पे, चार परसेंट कम, लेकिन रियल में कम कितना है तो चौबीस कम है, तो ये चार परसेंट कम आना है। हमको चाहिए कार्यालय में कुल सदस्य की संख्या। अब कार्यालय में कुल सदस्य की संख्या बताना है, यही ना, कुल कितने कर्मचारी है।
तो ये चार परसेंट का मान इतना आया तो हमको निकालना है सौ परसेंट का मान। तो चौबीस बटे चार कीजिएगा गुने सौ कीजिएगा, चार के पारा में छह बार में काटेगा, ये हो जाएगा कितना, छह सौ। यानी कि सही आंसर होना चाहिए छह सौ, जो कि कहीं नहीं दिया गया, इसीलिए नॉन ऑफ these इसका सही आंसर हो जाएगा। ये मत बोलिए कि सर बार बार नॉन ऑफ दी जा रहा है, यही सही जवाब है इसका। आप देखिए डियर प्रश्न संख्या चालीस तो लिखा गया है यदि P का Q परसेंट बराबर R तो P जो है R का कितना परसेंट है। तो जो दिया गया उसको लिखिए पहले, P का का मतलब गुना Q परसेंट, तो Q परसेंट बराबर R है, तो P R का कितना प्रतिशत है। बोला है कि तो P, तो P को ऊपर R का मतलब R का मान नीचे होना चाहिए, तो यही तो R का मान है। R का मान कितना है, P गुने Q परसेंट, और प्रतिशत में चेंज करना है तो सौ परसेंट से गुना। अब यहां से बहुत ध्यान से देखिएगा तो परसेंट से परसेंट उड़ा दीजिएगा, P से P उड़ जाएगा, ऊपर में सौ बचेगा, नीचा में Q बचेगा, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। उम्मीद है बात समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। तो डियर प्रश्न में क्या लिखा गया है, यदि ए का आठ प्रतिशत बराबर बी का चार प्रतिशत हो तो ए का बीस प्रतिशत आपको बताना है। ए का आठ प्रतिशत, तो ए गुने आठ परसेंट बराबर बी का चार परसेंट, तो ए का बीस परसेंट आपको बताना है। तो सिंपल सा करना क्या है, बी को इधर ले आइए और इसको इधर ले आइए, और आपको मन करे तो परसेंट से परसेंट काट भी दीजिए। बी को इधर लाइएगा तो ए बटा बी होगा, ये इधर चार था, इधर से आठ जाएगा, बटा में हो जाएगा। यह ए का मान और यह बी का मान। ए का बीस परसेंट बताना है, ए का बीस परसेंट जो होगा बी का कितने परसेंट के बराबर होगा। तो हम ऐसा करते हैं कि इसको चार सौ कर लेते हैं और इसको आठ सौ कर लेते हैं। ए का बीस परसेंट, अगर हम इसका बीस परसेंट निकालते हैं तो चार सौ का बीस परसेंट कितना हो जाएगा। किसी भी संख्या का दस परसेंट निकालना यानी कि एक जीरो हटाना, बीस परसेंट निकालना इसका दुगना करना, ये अस्सी हो जाएगा। ये जो अस्सी है इसका कितना परसेंट है, अस्सी जो है कितना परसेंट है, तो आठ सौ का दस परसेंट अस्सी है, यानी कि एक का बीस परसेंट बी के दस परसेंट के बराबर होगा, जो कि आंसर दिया गया है ऑप्शन ए में। यहां तक समझने में कोई दिक्कत तो बताइए। अब आप बोलिएगा कि नहीं सर इतना लॉन्ग नहीं सर, थोड़ा हमको शॉर्टकट बताइए, तो हम शॉर्टकट भी आपको बता रहे हैं। अगर आपको यही प्रश्न करना है तो बिना इतना किए हुए भी इसका आंसर निकाल सकते हैं। कैसे निकालेगा देखिए, ए का आठ प्रतिशत, तो ए का आठ प्रतिशत बराबर बी का चार प्रतिशत दिया गया है और आपको चाहिए ए का बीस परसेंट, ए का आठ परसेंट दिया गया है और हमको चाहिए ए का बीस परसेंट। तो हम आपसे यदि पूछे आज के डेट में कि आठ को हमें बीस बनाना है तो क्या करना पड़ेगा, तो आप बहुत बढ़िया से बोलिए कि सर बीस बटा आठ से गुना कर दीजिए ताकि यह आठ से आठ कट जाएगा, बच जाएगा बीस। तो हमको चाहिए ए का बीस परसेंट, यानी कि हमको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसको बीस बटा आठ से। जैसे ही इसको बीस बटा आठ से मल्टीप्लाई आप कर दीजिएगा तो इधर भी बीस बटा आठ से करना पड़ेगा मल्टीप्लाई, और ये कट जाएगा आठ से आठ, तो यानी कि एक का यहाँ पे बचा ना बीस परसेंट, और इधर कितना बचता है चार दूना आठ, दो ढाई के बीस, इधर बच रहा है बी का दस परसेंट। तो ए का बीस परसेंट जो है बी का दस परसेंट के बराबर है, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। उम्मीद है बात क्लियर होगा, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं और नेक्स्ट सवाल ये रहा आपके सामने। को प्रश्न में क्या लिखा गया है, तो प्रश्न में लिखा गया है x में से x का पंद्रह परसेंट घटाने पर प्राप्त संख्या x को निम्न में से किससे प्रदर्शित करेगा या गुणा करने पर प्राप्त होगा। बात दोनों एक ही है। तो x का मान हम ऐसा करते हैं कि x बराबर हम सौ परसेंट मान लेते हैं। X में से x का पंद्रह परसेंट घटाना है, यानी कि सौ परसेंट में से सौ परसेंट का पंद्रह परसेंट यानी कि पंद्रह परसेंट घटाना है। प्राप्त जो संख्या होगा वह पचासी परसेंट होगा, और ये जो पचासी परसेंट है x को निम्न में से किससे गुणा करने पर प्रदर्शित करता है, मतलब इसको हम किससे गुणा कर देंगे तो ये इतना आ जाएगा। तो जरा सोचिए, इस सौ परसेंट को हम जीरो पॉइंट एट फाइव से गुणा करेंगे तब ना एट फाइव परसेंट आएगा, यही बात ना। या आप ऐसे सोचिए कि ये सौ परसेंट है, ये सौ परसेंट को हमें गुणा किससे करना है, तो हमें गुणा करना है x से, या हम y मान लेते हैं कि y से गुणा करने पर ये सौ परसेंट जो है x का, इससे हम गुणा कर दिए y को, तो प्राप्त ये संख्या हो जाती है यानी कि पचासी परसेंट। तो y बराबर कितना हो जाएगा डियर, पचासी परसेंट अब बटा में सौ परसेंट, ये परसेंट से परसेंट काट दीजिएगा तो पचासी बटा सौ, यानी कि सही जवाब बोले तो आंसर ये हो जाएगा। कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। अगला सवाल ये रहा आपके सामने। प्रश्न में क्या दिया गया है, एक व्यक्ति अपने आय का साठ परसेंट व्यय करता है, ठीक है, यदि उसकी मासिक आय रुपया अठारह हजार हो तो उसकी मासिक बचत बताना है। देखिए, एक व्यक्ति अपने आय का साठ परसेंट व्यय करता है, व्यय का मतलब होता है खर्चा करना, तो वह इनकम कितना करता होगा? तो इनकम को हम सौ परसेंट मान लेते हैं। यह इनकम में से ये खर्च भी करेगा या बचत भी करेगा, दोनों काम करेगा। ये खर्च कर रहा है कितना? साठ परसेंट, यानी कि बचत कर रहा है कितना? चालीस परसेंट। यदि उसकी मासिक आय रुपया अठारह हजार है, यानी कि सौ परसेंट का मान बोले तो अठारह हजार दिया गया। कितना दिया गया डियर? अठारह हजार। तो उसकी मासिक बचत बताना है, यानी कि चालीस परसेंट का मान बताना है। तो चालीस परसेंट बराबर कितना हो जाएगा? अठारह हजार डिवाइड सौ परसेंट गुने चालीस परसेंट, ऐसा कर लेंगे आप। जैसे ही इतना कीजिएगा कि परसेंट से परसेंट गायब, जीरो जीरो गायब, ये से ये गायब, यही ना, अठारह चौक बहत्तर सौ आ जाएगा, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। बन जाएगा ऐसा प्रश्न, कोई तकलीफ नहीं। अगला सवाल ये रहा आपके सामने। प्रश्न में क्या लिखा गया है, एक विद्यालय में पैंसठ परसेंट छात्र हैं तथा विद्यालय में छात्रों की संख्या तीन सौ पंद्रह है, तो बताइए विद्यालय में कुल कितने विद्यार्थी हैं? छात्र और छात्राओं मिलाकर के ही विद्यार्थी कहलाता है। तो स्टूडेंट को मान लीजिए कि स्टूडेंट जो है वह सौ परसेंट है। उम्मीद है दिख रहा होगा, दिखने में कोई दिक्कत नहीं होगा। इस सौ परसेंट स्टूडेंट में से छात्र मतलब बॉयज, छात्रा मतलब गर्ल्स, ये पैंसठ परसेंट, तो ये पैंतीस परसेंट। छात्राओं की संख्या 315 यानी कि गर्ल्स की संख्या 315 जो कि 35 परसेंट के बराबर हो जाएगा। पूछा गया है कि कुल कितने विद्यार्थी है, इसका मतलब 100 परसेंट का मान आपको बताना है। तो 100 परसेंट बराबर क्या हो जाएगा, 315 बट्टा में 35 गुने में 100। परसेंट से परसेंट तो ऐसे भी कट जाएगा। पाँच के पारा में सात, पाँच के पारा में बीस, सात के पारा में काटेगा सात चौक अट्ठाईस, सात पच्चीस पैंतीस, पैंतालीस गुने बीस आपको करने आता है कि नहीं, नौ सौ सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पे आते हैं और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने फोर्टी फाइव। फोर्टी फाइव नंबर प्रश्न क्या कहता है, लकी अपनी आय का 40 परसेंट भोजन पर, 20 परसेंट शिक्षा पर, 15 परसेंट मनोरंजन पर तथा 10 परसेंट परिवहन पर व्यय करते हैं। यदि माह के अंत में उसकी बचत पैंतालीस सौ है तो उसकी मासिक आय बताइए। ऐसे प्रश्न में इनकम को 100 परसेंट मानिए और उसमें से घटा दीजिए 40 परसेंट भोजन पे तो भोजन का खर्चा, 20 परसेंट शिक्षा पे तो 20 परसेंट का खर्चा, शिक्षा पे खर्चा, 15 परसेंट मनोरंजन पे और 10 परसेंट परिवहन पे, ये सब खर्चा घटा दीजिए। तो 100 परसेंट में से यह खर्च कितना कर दिया, चालीस और बीस साठ और दस सत्तर और पाँच पचहत्तर दस पचासी परसेंट, यानी कि यह बचत कितना किया डियर, पंद्रह परसेंट इसका बचत हुआ। लेकिन रियली में यह बचत कितना करता है डियर, पैंतालीस सौ। तो बताना है उसकी आय, तो पंद्रह परसेंट का मान हो गया पैंतालीस सौ। आय पूछा है तो सौ परसेंट का मान बताइए, बता सकते हैं कि नहीं। पंद्रह तिहाई पैंतालीस यानी तीन गुने सौ तीन हजार, कहीं पे दिया गया है क्या, पंद्रह तिहाई पैंतालीस यानी कि ये तीन सौ हो जाएगा, और ये गुना कर दीजिएगा इसको सौ से, तीन पर चार जीरो होना चाहिए, तो तीन पे चार जीरो ये यहाँ पे है, ऑप्शन सी में दिया गया है, कर लीजिएगा, कोई तकलीफ नहीं। बढ़ते हैं डियर अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। अब देखिए प्रश्न संख्या 46 लिखा गया कि रंजीत प्रति महीना 16,900 खर्चा करता है तथा अपने आमदनी का पंद्रह पूर्णांक एक बटा दो परसेंट बचाता है, तो उसकी प्रति महीने का बचत बताइए। अच्छा, इनकम जो होगा वह अपने आप में सौ परसेंट होगा, यहाँ तक तो कोई शक नहीं। इसमें से खर्च कितना करता है, सॉरी बचाता कितना है, सेविंग पंद्रह पूर्णांक एक बटा दो परसेंट, जिसको हम पंद्रह दशमलव पाँच परसेंट बोल सकते हैं, इतना यह बचत करता है। अब इनकम में से सेविंग हटा दीजिएगा तो ये खर्च हो जाएगा एक्सपेंडिचर। ये एक्सपेंडिचर कितना करता है खर्च, सौ में से इतना घटा दीजिएगा तो ये चौरासी दशमलव पाँच परसेंट हो जाएगा। लेकिन रियली में अगर खर्च देखें तो सोलह हजार नौ सौ के बराबर है, यानी कि चौरासी दशमलव पाँच परसेंट बराबर सोलह हजार नौ सौ। और आपको चाहिए महीने का बचत, महीने का बचत यानी कि पंद्रह दशमलव पाँच परसेंट का मान आपको बताना है। तो पंद्रह दशमलव पाँच परसेंट बराबर हो जाएगा सोलह हजार नौ सौ में डिवाइड कर दीजिएगा चौरासी दशमलव पाँच से, गुना कर दीजिएगा पंद्रह दशमलव पाँच से। अब दोनों में दशमलव, दशमलव में यहाँ भी एक अंक है, यहाँ भी एक अंक है, तो ये दशमलव से दशमलव उड़ा दीजिए। इसके टेबल में काटिएगा तो 845 दूना सोलह सौ नब्बे यानी कि 20 बार में कट जाएगा। इसका मल्टीप्लाई कीजिएगा 155 दूना तो पाँच दूना दस, पंद्रह दूना तीस, आर एक इकतीस, यानी कि इकतीस सौ आ जाएगा, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। तो कर लीजिएगा इस प्रश्न को, कोई दिक्कत नहीं। अगला प्रश्न पे आते हैं और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने 47। 47 में क्या दिया गया है, x का 10 प्रतिशत y के 20 परसेंट के बराबर है, तो x अनुपात y का मान बताइए। X का 10 परसेंट जो बराबर होगा वह y के 20 परसेंट के बराबर होगा, यही ना। तो x अनुपात y बताना है, तो x बाटा में इसको y के लिए आइए, ये 20 परसेंट था, इधर ले आइए तो इसको 10 परसेंट को इधर बटा में काट दीजिएगा, दो बटा एक बचेगा, जिसको हम दो अनुपात एक बोल सकते हैं। ये सब इजी सवाल है, कर लीजिएगा आप।
या दिक्कत है इस सब में तो बताइए। अगला सवाल ये रहा आपके सामने। प्रश्न में लिखा गया है ए तथा बी की आय का अनुपात तीन अनुपात पांच है, ए की आय बी की आय से कितना परसेंट कम है। बनाने का सबसे सिंपल तरीका आपको हम बताते हैं। ए तथा बी के आय का अनुपात तीन अनुपात पांच है तो तीन और पांच लिखिए। ए की आय बी की आय से कितना परसेंट कम है, जैसे ही कम बोला ना तो कम बोलने का मतलब हुआ कि बड़का से छोटका एक कंपेयर कीजिए, दो कम है, दो कम है, और दो कम है किससे, कम बोलेगा तो नीचे ज्यादा वाला को रखिए, और प्रतिशत बदलना है तो सौ से गुना, कंफ्यूज नहीं करना है। इसको काट दीजिएगा बीस बार में, ये बीस गुना कितना हो जाएगा चालीस, यानी कि चालीस परसेंट कम है, हो जाएगा। अगला सवाल पे आते हैं और अगला सवाल ये रहा आपके सामने। प्रश्न में लिखा गया है कि एक स्कूल में लड़कों तथा लड़कियों की संख्या का अनुपात सात अनुपात नौ है, लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से कितने परसेंट अधिक है। सो इजी प्रश्न है, ये लड़का है यानी कि बॉयज और ये गर्ल्स है यानी कि लड़की, सात अनुपात नौ तो सात रेशियो नौ। लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से कितना परसेंट अधिक है। सबसे पहला बात कि यहाँ पे अधिक पूछा है तो कम वाला नीचे आएगा, सात को नीचे रखिए, कितना अधिक है सो देखिए, तो दो अधिक है, दो को ऊपर रखिए, गुने सौ कीजिए, दो सौ बटा सात पता है किसी को कितना होगा, सात दूना चौदह, सात अट्ठे छप्पन, अट्ठाईस पूर्णा कुछ होना चाहिए, यानी कि ऑप्शन भी हो जाएगा। अब देखिए डियर प्रश्न संख्या फिफ्टी क्या लिखा गया है, यदि x माइनस वाई का पचास परसेंट बराबर x प्लस वाई का तीस परसेंट है तो y जो है x का कितना परसेंट है, कैसे बनाइएगा। तो सो इजी प्रश्न है, x माइनस वाई का पचास परसेंट तो गुने पचास परसेंट लिखिए, ये जो बराबर है वह x प्लस वाई का तीस परसेंट के बराबर है तो गुने तीस परसेंट लिखिए। आप सभी को हम बताए थे कि जब बराबर का चिन्ह हो बीच में और ये गुना के रूप में हो, ये मत सोचे घटा हुआ, ये ब्रैकेट देकर गुना के रूप में है, तो हम प्रतिशत से प्रतिशत को उड़ा सकते हैं, जीरो से जीरो उड़ा सकते हैं। एक्स माइनस वाई उधर से लाएंगे बटा में एक्स प्लस वाई, ठीक है, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं। एक्स प्लस वाई के गुना में तीन है तो इसको ऊपर रखेंगे तीन को, तभी तो मल्टीप्लाई में होगा क्रॉस करने के बाद, और ये पांच को नीचे रख लेंगे। लिखने का बेजोड़ तरीका, एक्स माइनस वाई का मान आ गया, एक्स प्लस वाई का मान आ गया। अब यहां से समीकरण एक बन गया कि एक्स माइनस वाई तीन है, एक्स प्लस वाई पांच है, तो एक्स का मान आप तुरंत निकाल लीजिएगा। एक्स का मान निकालना है तो ये प्लस प्लस में है तो जोड़ के आधा, पांच आठ तीन आठ का दिया चार, वाई का मान निकालना है घटा के आधा, तो वाई का मान एक आ गया। वाई जो है एक्स का कितना परसेंट है, या एक्स है और ये वाई है, एक्स का मान बोले तो चार, वाई का मान बोले तो एक। वाई जो होगा एक्स का, जिसको मैं का लगा उसको नीचे, तो का लगा एक्स में तो का हो गया नीचे मतलब एक्स चार, वाई ऊपर गुणे सौ, यह कितना आ जाएगा डियर पच्चीस परसेंट, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है।
तो डियर आज के लिए इस क्लास में इतना ही, क्योंकि प्रतिशत एक लंबा चैप्टर है तो मैं लगातार भी अगर करा दूंगा तो आप बोरिंग हो जाइएगा। तो आज इतना ही कीजिए क्लास, और कल की क्लास में मैं परसेंटेज को पूरा समाप्त कर दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट मैराथन क्लास में। और तब तक जितने भी लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लोग सब्सक्राइब कीजिए, इससे बेटर कंटेंट आपको कहीं नहीं मिलेगा पूरी यूट्यूब पे। यहाँ से पढ़ के आप बहुत कुछ सीख सकते हैं और अपना एग्जाम में मैथ और रीजनिंग में अच्छा से अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो ऐसा करने के लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा ना, तभी तो नोटिफिकेशन आएगा कि क्लास चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो सब्सक्राइब करने में आपको पैसा भी नहीं लग रहा है, सब्सक्राइब कर लीजिए। और दूसरी बात, अगर आप बिल्कुल और बेसिक से पढ़ना चाहते हैं, एकदम बेसिक से बच्चा की तरह, तो पेड कोर्स आया है bihar ssc का, उसमें आप ज्वाइन कर जाइए। बहुत नॉर्मल सा फीस है, शुरुआत में ही मैंने बता दिया, आप देख लीजिएगा। नॉर्मल सा इतना फीस है कि आपके एक दिन का वो पॉकेट खर्च के भी बराबर नहीं होगा, इतना में आप ज्वाइन कर सकते हैं क्लास को। ये क्लास जब आप ज्वाइन करेंगे तो bihar ssc exam से पहले खत्म कर देंगे, आपको हम बेसिक पढ़ा करके प्रैक्टिस भी करवा देंगे, और इसके वैलिडिटी एक साल तक रहेगी, अदर एग्जाम में भी काम आपका आ जाएगा। तो आज इस क्लास को ज्वाइन कीजिए, और किसी भी प्रकार की समस्या है तो मेरा मोबाइल नंबर आपको पता होगा, 7763023405, इस पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। आप सभी को, जितने भी लोग अंतिम अंतिम तक क्लास में जुड़े रहे हैं, आप सभी का धन्यवाद। कोई दिक्कत नहीं किसी को हमसे, दिक्कत होगा तो बता दीजिएगा।